जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए भारत रत्न से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों साल 2024 के भारत रत्न पुरस्कार जिन जिन व्यक्तियों को मिलने वाले हैं उनकी घोषणा हो चुकी है। तो उनसे संबंधित और भारत रत्न से संबंधित कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलने से पहले दोस्तों भारत रत्न से संबंधित मैं आपको कुछ मेन मेन पॉइंट्स जो है वो बता देना चाहता हूं, जिससे आपके जो डाउट्स हैं वो ऑलरेडी क्लियर हो जाएं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे भारत रत्न पुरस्कार, ठीक है, यहाँ पे भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है जो किसी भी क्षेत्र में उत्कृष्ट सेवा हेतु प्रदान किया जाता है। तो भारत रत्न जो है वो भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है दोस्तों हमारा, यह पुरस्कार तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा सन उन्नीस सौ चौवन से देना प्रारंभ किया गया था, ठीक है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा ये उन्नीस सौ चौवन से जो है वो भारत रत्न की स्थापना हुई थी, मतलब उन्नीस सौ चौवन से लगातार भारत रत्न जो है वो दिया जाता रहा है, ठीक है। चलिए थर्ड पॉइंट है हमारा, प्रारंभ में यह पुरस्कार मरणोपरांत नहीं दिया जाता था, ठीक है। तो प्रारंभ में जब इसकी उन्नीस सौ चौवन में दोस्तों स्थापना हुई थी, भारत रत्न देने की शुरुआत हुई थी, तो ये मरणोपरांत नहीं दिया जाता था, परंतु स्थापना के एक साल बाद यानी कि उन्नीस सौ पचपन में यह मरणोपरांत भी दिया जाने लगा, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट आपके बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। आप चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों हमारा, इस पुरस्कार के अंतर्गत कोई राशि प्रदान नहीं की जाती, ठीक है। तो जैसे नोबेल पुरस्कार या फिर और भी बहुत सारे पुरस्कार होते हैं, उनमें क्या है कुछ अमाउंट यानी कि कुछ राशि जो है मिलने वाले विजेता के लिए प्रदान की जाती है। तो इस पुरस्कार की ये खासियत है, इस पुरस्कार को मिलने वाले व्यक्ति के लिए कोई भी राशि प्रदान नहीं की जाती तथा विशेष वर्ग में अधिकतम तीन व्यक्तियों को यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। तो हर साल जो है वो भारत रत्न तीन व्यक्तियों को दिया जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों हमारा प्रतीक। तो एक पीपल के पत्ते पर सूर्य की छवि के साथ देवनागरी लिपि में भारत रत्न लिखा हुआ है। तो भारत रत्न का दोस्तों जो प्रतीक है यानी कि डिजाइन है वो कैसी होती है आप देख सकते हैं, ठीक है। एक पीपल के पत्ते पर सूर्य की छवि के साथ देवनागरी लिपि में भारत रत्न लिखा हुआ है, ठीक है। ये है भारत रत्न, आप इसको देख सकते हैं, सेम टू सेम जैसे लिखा हुआ है वैसा ही यहाँ पर ये मैंने आपके लिए फोटो भी लगा दिया है।
नेक्स्ट है दोस्तों, सन 2024 में भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो दोस्तों लालकृष्ण आडवाणी की इस समय जो एज है वो करीब 96 ईयर है और ये अभी भी जीवित हैं। लेकिन कर्पूरी ठाकुर जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, उनके लिए मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लालकृष्ण आडवाणी और कर्पूरी ठाकुर के यहाँ पर मैंने फोटो भी लगा रखे हैं। ठीक, ये देखिए, ये जो फोटो है दोस्तों, मैंने नीचे नाम भी लिख रखा है, लालकृष्ण आडवाणी का है, ये फोटो कर्पूरी ठाकुर का है और ये है हमारा भारत रत्न। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ रही होगी, तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। अब चलते हैं दोस्तों हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत रत्न सॉरी भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर अब आपको पता चल गया होगा। भारत का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है वो है दोस्तों भारत रत्न। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका एकदम करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number two. Question number two है दोस्तों हमारा, पहली बार भारत रत्न पुरस्कार कब दिया गया था? तो ये भी क्वेश्चन मैं आपको ऊपर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में बता चुका हूं। 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन के लिए जो है वो पहली बार भारत रत्न भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति उस समय के जो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा दिया गया था। ठीक, चलिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मैं इनके लिए भी आपको बता देना चाहता हूं। तो दोस्तों पहली बार उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित होने वाले तीन व्यक्ति कौन थे? ठीक है, तो सबसे पहले इसमें थे स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालचारी, इनके लिए सी राजगोपालचारी के नाम से जाना जाता है। पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकटरमन। ठीक है, अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा दोस्तों, बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आंसर भी मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। कर्पूरी ठाकुर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और इनके लिए साल 2024 में मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारत रत्न पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? ठीक है, तो भारत रत्न पुरस्कार दोस्तों दिया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, question number five. Question number five है दोस्तों हमारा, भारत रत्न पुरस्कार की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को किसने की थी? तो दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये उस समय भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति थे। इन्होंने जो है वो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा question number six. Question number six है, वर्ष 2024 तक कुल कितने राष्ट्रपति को भारत रत्न पुरस्कार दिया जा चुका है? ठीक है, तो दोस्तों अब तक भारत के छह राष्ट्रपति ऐसे हो चुके हैं जिनके लिए भारत रत्न पुरस्कार से सम्मान सम्मानित किया जा चुका है। उनकी लिस्ट यहाँ पर दोस्तों मैंने दी हुई है, उनके लिए कब मिला है ये भी लिखा हुआ है। तो सबसे पहले डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनके लिए उन्नीस सौ चौवन में मिला था। नेक्स्ट है दोस्तों प्रणब मुखर्जी, इनके लिए 2019 में मिला था। नेक्स्ट हैं वी वी गिरी, इनके लिए उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों डॉक्टर जाकिर हुसैन, इनके लिए उन्नीस सौ तिरसठ में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उसके बाद में नेक्स्ट है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनके लिए उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और लास्ट है दोस्तों सिक्स्थ नंबर पे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनके लिए 1997 में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, तो भारत के कितने ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनको भारत रत्न मिल चुका है? छह राष्ट्रपति हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं दोस्तों। भारत रत्न पुरस्कार का आकार कैसा होता है? तो भारत रत्न पुरस्कार का जो आकार होता है दोस्तों वो होता है पीपल के पत्ते की तरह। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर भारत रत्न का फोटो भी लगा दिया है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number eight. Question number eight है हमारा, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले सबसे युवा व्यक्ति कौन है? तो दोस्तों क्रिकेट के भगवान मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर जो हैं वो भारत रत्न पाने वाले भारत के सबसे युवा व्यक्ति हैं। इनके लिए सबसे कम उम्र में जो है वो भारत रत्न पुरस्कार दिया गया है। और सचिन तेंदुलकर के लिए दोस्तों भारत रत्न पुरस्कार जो दिया गया था वो साल 2014 में दिया गया था। और खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले यह पहले व्यक्ति हैं जिनके लिए भारत रत्न दिया गया है। ठीक, अगला क्वेश्चन है हमारा question number nine. Question number nine है दोस्तों, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले वैज्ञानिक कौन थे? ठीक है, तो भारत रत्न पाने वाले भारत के दो वैज्ञानिक हैं, डॉक्टर सी वी रमन, इनके लिए उन्नीस सौ चौवन में मिला था, और डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम, इनके लिए 1997 यानी कि उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाली सॉरी भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित होने वाली भारत की पहली महिला कौन है? ठीक है, तो भारत की पहली महिला यानी कि इंदिरा गांधी, और भारत की पहली प्रधानमंत्री भी हैं। इनके लिए भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 1971 में। ये भारत की प्रथम महिला बनी थी जिनके लिए भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
नेक्स्ट है दोस्तों, पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न किसे दिया गया था? तो दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री के लिए उन्नीस सौ छियासठ में पहली बार जो है वो भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब आया दोस्तों अगला क्वेश्चन, नेल्सन नेल्सन मंडेला को भारत रत्न पुरस्कार कब दिया गया था? तो 1990 में जो है वो भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और इस पीडीएफ को भी आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से विद आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।